अध्यप्रदेश के एक थाने में आरोपी पर टॉर्चर का वीडियो सामने आया है तो पुलिस वालों पर भी गाजगिरी खिड़की में लटका यूवक ये तस्वीर मानफता को शर्मसार करने वाली है वीडियो में एक यूवक खिड़की से लटका दिख रहा है वो खामोश है कमरे के अंदर कुछ लोग दिख रहे हैं कुछ वर्दी में तो कुछ बिनावर्दी के बताय जा रहा है कि यूवक को नशीला पदार्थ बेचने के आरोप में यहां लाया गया था घटना मध्यप्रदेश के बैतूल जिले के मुलताई की है जहां वीडियो में मुलताई पुलिस थाने में चाय बेचने वाले एक व्यक्ति को खिड़की की ग्रिल से बांध कर उसकी गर्दन और हाथों के बीच डंडा बांधा देखा जा सकता है यह घटना 18 सितंबर की रात की है वीडियो वाइरल होने के बाद पीडित युवक ने शिकरवार को बैतूल एसपी से शिकायद की इसके बाद एसपी निश्चल जारिया ने शनिवार को एसाई सुनील सरयाम को मारपीट के आरोप में सस्पेंड कर दिया युवक ने आरोप लगाया कि बस स्टैंड के पास उसकी चाय नाश्टी की दुकान है पुलिस वाले उसे रात 12 बजे पकड़ कर ठाने ले आए इसके बाद दोनों हाथों को खिड़की पर रसी से बांथ कर लटका दिया गया और नशीले पदार्श बेचने का आरोप लगाते हुए मारपीट की गई हलाकि अब वीडियो वाइरल होने के बाद आरोपी पुलिस वाले पर आक्शन हो गया है